जितने भी छात्र छात्राएं बिहार बोर्ड से मैट्रिक इंटर की बोर्ड एग्जाम 2024 में उत्तीर्ण करके और प्रोत्साहन राशि के लिए ऑनलाइन आवेदन कर दिए हैं, तो काफ़ी विद्यार्थियों के खाते में तो पैसा आ गया है, बट काफ़ी छात्र छात्राओं के खाते में अभी तक भी पैसा नहीं भेजा गया। तो उनसे प्रश्न लगातार प्राप्त हो रहा था कमेंट बॉक्स में कि उनका पैसा कब तक आ जाएगा। तो इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि जो भी विद्यार्थी मैट्रिक या इंटर की बोर्ड एग्जाम 2024 में उत्तीर्ण करके जो दस हजार और पच्चीस हजार रुपया प्रोत्साहन राशि मिल रहा है उसके लिए आवेदन कर दिए हैं, तो आपके खाते में पैसा अगर नहीं आया तो आगे आपको क्या करने की आवश्यकता है जिससे कि आपके खाते में पैसा आ जाए, और आपका पैसा कब तक आएगा, उसके साथ साथ अगर आपका पैसा आ गया है तो आप कैसे पता करेंगे कि आपके खाते में पैसा आ चुका है। यहाँ पे देखिए मैं मैट्रिक का यहाँ पे दिखा रहा हूँ, यहाँ पे पूरा डाटा एक बार हम लोग देखेंगे कि बिहार बोर्ड से जो भी विद्यार्थी मैट्रिक पास करके प्रोत्साहन राशि के लिए आवेदन किए हैं तो उनका देखिए यहाँ पे पैसा उनका भी भेजा जा रहा है। मैं यहाँ पे नीचे की तरफ इसको स्क्रॉल डाउन करके पूरा डिस्ट्रिक्ट का रिपोर्ट दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए टोटल पेमेंट सेंट कि कितने विद्यार्थियों के खाते में पैसा भेजा गया है, तो हर एक डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे डाटा है, ठीक है। इसको नीचे की तरफ हम लोग बढ़ें, टोटल हम लोग चलें तो यहाँ पे देखिए टोटल जो है पचास हजार मैट्रिक में पैसा भेज दिया गया, मतलब पचास हजार छात्र छात्राओं के खाते में, ठीक है। और इससे ज्यादा ही भेजा गया होगा, थोड़ा सा बाद में डाटा वगैरह अपडेट होता है। तो यहाँ पे मैंने मैट्रिक आपको दिखाया। तो यहाँ पे देखिए पूरा इंटर का डाटा है, ठीक है। इंटर में देखिए यहाँ पे पेमेंट सेंट और यहाँ पे रिसीव दिखा रहा है कि कितने विद्यार्थी जो है अपना पैसा वगैरह अपने अकाउंट में रिसीव कर चुका था, किनके अकाउंट में जमा हो चुका है। तो नीचे की तरफ हम लोग बढ़े, एक लाख साठ हजार छात्राओं के खाते में पैसा भेजा गया है अभी तक, जिसमें से छियासी हजार तीन सौ अड़सठ छात्राओं के खाते में पेमेंट रिसीव हो चुका है। तो ये डाटा मैंने इसलिए दिखाया कि आपको क्लियर हो गया कि हाँ पैसा आ रहा है और विद्यार्थी के खाते में भी पैसा आया है, मैट्रिक इंटर दोनों का मैंने डाटा दिखाया। अब यहाँ पे देखिएगा आगे हम लोग ऐसे चेक करेंगे, कैसे आप पता करेंगे कि आपका पैसा आया कि नहीं। तो अपने स्कूल का पूरा आप अगर रिपोर्ट देखेंगे, आगे मैं आपको डायरेक्ट लिंक दूंगा, तो जिनका भी अभी स्टेटस में इस तरह, ठीक है, स्टेटस में तो सबका एक ही शुरू हो रहा है कि शो कर रहा है अभी भी कि भुगतान की प्रक्रिया शुरू नहीं हुआ है, but ready for payment list में जिनका भी यहाँ पे देखिए रेडी फॉर पेमेंट लिस्ट में नाम अभी रेडी फॉर पेमेंट यहाँ पे शो कर रहा है, उनका भी पैसा नहीं आया है। और जिनके नाम के आगे यहाँ पे देखिए इस तरह एक ध्यान से आप देख पा रहे होंगे एक शो कर रहा है और इसके आगे सेंट फॉर पेमेंट शो कर रहा है, उनके खाते में पैसा आ गया है। मैं मैट्रिक वाला दिखा रहा हूँ, आगे मैं इंटर वाला भी आपको दिखा दूंगा। यहाँ पे देखिएगा, फिर मैं नीचे की तरफ किया तो यहाँ पे मुख्यमंत्री बालक बालिका प्रोत्साहन योजना मैट्रिक पास के लिए। तो क्लियर आपने समझा कि किनका पैसा आया है। तो जिनका भी नाम के आगे यहाँ पे एक दो जो भी लिस्ट नंबर है वो शो कर रहा है, देखिए यहाँ पे, तो और जिनके भी यहाँ पे सेंट फॉर पेमेंट लिखा है आगे, उनके खाते में पैसा आया है। आप खाता चेक करा सकते हैं, या आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे जो बैंक से जुड़ा होगा या जो मेधा सॉफ्ट पे ऑनलाइन आवेदन करते समय दिए होंगे उस पर मैसेज भी आया होगा। और जिनका भी रेडी फॉर पेमेंट शो कर रहा है उनके खाते में पैसा भी नहीं आया, सिर्फ सेंट फॉर पेमेंट वालों के खाते में पैसा भेजा गया है, ठीक है। तो यहां से क्लियर हो गया। अब आपको मन में प्रश्न आएगा कि जिनका भी रेडी फॉर पेमेंट यहाँ पे अभी शो कर रहा है उनके खाते में कब तक पैसा आ जाएगा, उनको क्या करने की आवश्यकता है। तो देखिए, अगर आपका सभी स्टेटस सही सही शो कर रहा है और यहाँ पे रेडी फॉर पेमेंट शो कर रहा है या सेंड फॉर पेमेंट, अगर आपके खाते में पैसा नहीं आया है तो सबसे पहले तो जिनका सेंड फॉर पेमेंट है उनके खाते में पैसा आएगा। उसके बाद यहाँ पे स्टेटस आपका चेंज होकर यहाँ पे जो एक दिखा रहा है तो रेडी फॉर पेमेंट वालों का यहाँ पे दूसरा लिस्ट अब कुछ दिन में जारी होने जा रहा है और दो, दो यहाँ पे शो करेगा, दो यहाँ पे शो करेगा और यहाँ पे आपका भी सेंड फॉर पेमेंट शो करेगा, तो समझिए आपके खाते में पैसा आ गया है। तो अगर आपका सभी डाटा सही सही शो कर रहा है, स्टेटस वगैरह चेक कर रहे हैं तो पहले जैसा सभी चीज शो कर रहा है और अभी तक पैसा नहीं आया है तो आपको अब कुछ करने की आवश्यकता नहीं, वो ऑटोमेटिक रहता है, आपका शिक्षा विभाग फिर पैसा पास करेगा और फिर आपके खाते में भेज देगा। इसमें कितना दिन का समय लगता है, देखिए अब समय ज्यादा दिन नहीं लगेगा, ठीक है। इसी मंथ में सभी विद्यार्थियों का पैसा आ जाएगा जिनका भी फॉर्म वगैरह फाइनलाइज हुआ है, क्योंकि जब पैसा भेजने की शुरुआत शिक्षा विभाग किया तो अब लगातार पैसा भेजा जाएगा और इसी मंथ में जिनका भी यहाँ पे रेडी फॉर पेमेंट शो करा उनका सभी का, उनके सभी के खाते में पैसा भेज दिया जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, आइए सीखते हैं कैसे पता करेंगे कि आपका किस लिस्ट में नाम है और उसके साथ साथ आपका पैसा आया है कि नहीं, आपका कैसे स्टेटस आप चेक करेंगे आपका रेडी फॉर पेमेंट या सेंड फॉर पेमेंट शो कर रहा है कि नहीं। तो इसके लिए ध्यान से समझिएगा, आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करना है और गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम यहाँ पे A r carrier point, spelling आपके स्क्रीन पे लिखा हुआ आ रहा होगा, यही स्पेलिंग आपको टाइप करके सर्च करना है, आपके सामने सर्च रिजल्ट आएगा और A r carrier point dot com website इस तरह शो होगा। सिंपल सा आपको इस A R carrier point dot com website पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने ऑफिशियल वेबसाइट इस रूप में ओपन हो जाएगा। नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करके स्कॉलरशिप नामक सेक्शन में आइएगा। यहाँ पे देखिए स्कॉलरशिप है, यहाँ पे इंटर पास और यहाँ पे मैट्रिक पास के लिए लिंक है, पर्याप्त पोस्ट है। किसी भी पोस्ट पे अगर आप मैट्रिक वाले विद्यार्थी हैं तो मैट्रिक वाले पे क्लिक कीजिए, अगर आप इंटर वाले विद्यार्थी हैं तो इंटर वाले पे क्लिक करना है। यहाँ से ध्यान से समझिएगा, जैसे आप मैट्रिक पास प्रोत्साहन राशि पे क्लिक अगर आवेदन किए होंगे तो इस पोस्ट पे आपको पहुंचना है, अगर इंटर पास प्रोत्साहन राशि के लिए आप आवेदन किए तो इंटर वाले पे आपको क्लिक करना है। और आप कैसे नाम देखेंगे तो ध्यान से नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करते रहिएगा, पूरा जानकारी आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसी तरह यहाँ पे इंटर पे भी मैं दिखा दे रहा हूँ, पूरा यहाँ पे जानकारी है। अब यहाँ पे आपको काम क्या करना है कि सबसे पहले अगर आपका पैसा नहीं आया तो आपको एप्लीकेशन स्टेटस हम लोग कई बार सीख चुके हैं, व्यू एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करके आप अपना रजिस्टर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करके देख सकते हैं, ठीक है। उसी तरह अगर आप इंटर के परीक्षार्थी हैं तो यही काम आपको करना है। और सबसे महत्वपूर्ण जो आपको बताया गया कि आपका नाम है कि नहीं पैसा वाला लिस्ट में और आपका खाते में कब तक पैसा आएगा, वो यहाँ पे दिया गया list of student ready for payment और यहाँ पे क्लिक here बनाए, इसी क्लिक here पे आपको क्लिक कर देना है कि इस पे। तो यहाँ पे लिस्ट ऑफ स्टूडेंट जो रेडी फॉर पेमेंट का लिस्ट है यहाँ पे क्लिक here बनाए, इस पे आपको क्लिक करना है। और जो टोटल डाटा अगर आप देखना चाहते हैं कि किस डिस्ट्रिक्ट में कितने विद्यार्थियों का पैसा है तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज भी रिपोर्ट है, इस पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे जो क्लिक here बना है इस क्लिक here पे मैं क्लिक कर दे रहा हूं मैट्रिक वाले पे। उसी तरह यहाँ पे आप इंटर के छात्र आए हैं तो यहाँ पे आप अपना एप्लीकेशन स्टेटस चेक कर सकते हैं और आपको पता करना है कि आपका सेंट फॉर पेमेंट शो कर रहा है या रेडी फॉर पेमेंट किस लिस्ट नंबर में नाम है, तो यहाँ पे list of student ready for payment बना है, इस पे क्लिक करके देखना है।
डिस्ट्रिक्ट वाइज टोटल रिपोर्ट देखना है कि कितने छात्र छात्राओं का आया है किस जिला में, तो यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस पे भी हम लोग क्लिक कर लेते हैं, लिस्ट ऑफ स्टूडेंट जो रेडी फॉर पेमेंट बना है इस पे। एक उपाय क्या है कि आप यहाँ पे सीधे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करके अपना सर्च करके देख सकते हैं, या पूरे स्कूल कॉलेज का भी आप देख सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे देखिए बना है कि डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सेलेक्ट कीजिए, तो इस पर सेलेक्ट बटन पे क्लिक कीजिएगा, पूरा डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। कॉलेज का यहाँ पे ऑप्शन आएगा, इस पे जो भी डिस्ट्रिक्ट आप चुनेंगे उस कॉलेज को यहाँ से आप आसानी से चुन सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, हर एक कॉलेज का नाम है, आपका जो भी होगा कॉलेज स्कूल उसको यहाँ से आसानी से आपको चयन कर लेना है। यहाँ पे जेंडर, किस जेंडर का पैसा चेक करना चाहते हैं, और यहाँ पे सर्च बटन है, इस पे आपको क्लिक करना है। उसी तरह सेम काम मैट्रिक वाला भी मैं दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको अगर अगर आप सीधे आप चाहे मैट्रिक के भी आप विद्यार्थी का आपको अपना ही सिर्फ चेक करना है, पूरे स्कूल का नहीं, तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप कीजिए, व्यू बटन पे क्लिक कीजिए। मैं पीछे कई बार सिखाया, आपका डाटा ओपन हो जाएगा। पूरे स्कूल का आपको देखना है तो उसी तरह सेम प्रक्रिया है, यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट का चयन कीजिए, फिर यहाँ पे पूरे स्कूल का ऑप्शन आ जाएगा जो कॉलेज वाला ऑप्शन है, इसमें आपको अपना स्कूल चयन करना है। यहाँ पे किस जेंडर का पैसा चेक करना चाहते हैं, रेडी फॉर पेमेंट लिस्ट में नाम देखना है तो यहाँ पे सर्च जो बटन है इस पे क्लिक करना है। देखिए मैंने आपके सामने क्लिक किया, अब जिनका भी यहाँ पे रेडी फॉर पेमेंट शो कर रहा है इनका पैसा भी नहीं भेजा गया, और जिनके नाम के आगे इस तरह एक शो करा और सेंट फॉर पेमेंट, इनके खाते में पैसा आ चुका है, ठीक है। यहाँ पे मैट्रिक वाला मैंने पूरा आपको दिखाया, यहाँ पे देख लीजिए पूरा मैट्रिक का हम लोग देख रहे थे। यहाँ पे इंटर वाला भी जो मैं सर्च किया था उस पर भी उसी तरह डाटा ओपन हो गया। जिनका भी रेडी फॉर, जिस भी छात्रा के नाम के आगे यहाँ पे रेडी फॉर पेमेंट शो कर रहा है उनके खाते में पैसा नहीं आया है। और जिनका भी यहाँ पे नाम के आगे एक नंबर यहाँ पे शो कर रहा है, मतलब इनका रेडी फॉर पेमेंट लिस्ट एक में नाम है और सेंट फॉर पेमेंट हो चुका है, मतलब इनका पेमेंट भेजा गया है, तो उन्हीं के खाते में पैसा आया है। और मैंने शुरू में ही बता दिया कि अगर रेडी फॉर पेमेंट में आपका नाम है, सभी डाटा आपका यहाँ पे सही सही शो कर रहा है, तो आपको वेट करना है, दूसरा लिस्ट जारी होगा और इसी मंथ में लगभग सबका पैसा आ जाएगा जिनका भी रेडी फॉर पेमेंट शो कर रहा है उनका। और कुछ दिन बाद दूसरा लिस्ट जारी होगा और उसके बाद आपका भी सेंट फॉर पेमेंट शो करेगा और आपके खाते में पैसा आ जाएगा। तो ऐसा नहीं आया तो क्या करना है, आपको एप्लीकेशन स्टेटस चेक करते रहिए और यहां से देख लीजिए कि आपका रेडी फॉर पेमेंट लिस्ट में किस नंबर वाले लिस्ट में नाम है, सेंट फॉर पेमेंट शो कर रहा है कि नहीं। यहां से पूरा डिस्ट्रिक्ट वाइज डाटा भी आप देख सकते हैं। तो उम्मीद कर रहा हूं आप समझे होंगे कि कैसे आप पता करेंगे कि मैट्रिक इंटर पास प्रोत्साहन राशि के लिए आप आवेदन करके फॉर्म फाइनलाइज किए तो आपके खाते में पैसा आया है कि नहीं। अगर पैसा नहीं आया है तो आपको क्या करना है, कैसे आपको स्टेटस चेक करना है, कैसे आपको सेंट फॉर पेमेंट और रेडी फॉर पेमेंट लिस्ट में नाम देखना है, पूरा मैंने इस वीडियो में जानकारी दिया। जो भी आप लोगों के मन में प्रश्न चल रहा था, जो आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में पूछा था, उन सभी प्रश्नों को लेकर इस वीडियो में हम लोग समझने का प्रयास किए हैं। और कोई आपका प्रश्न शेष रह गया हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी जानकारी A r carrier point search करके A R carrier point dot com website के स्कॉलरशिप कैटेगरी से आकर चेक कर लीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।